पंडितरा मक्षनें सही और सटी कुत्तर के साथ-साथ महत्वपूर्ण बात ये भी है कि सर्वपथम कुत्तर किस ने दिया अब जैसा कि हमने देखा महराज ने देखा, आपने देखा कार्य को बीरबल ने सब के समक्ष हल करके दिखाया तो बस बीरबल हो गया अर्थान बीरबल विजय हो गया अर्थान बीरबल मोहा रहे अर्थान तो उस परदा का ये पढ़ाओ बीरबल जीत गया है महरासा ने प्रुदा शाथ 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 अनितरामक्रिष्णा बीरबल ने हल निकाला और ये विजयता हुए है सत्यवचन महराज बीरबल ने इस कारे को प्रत्यक्ष करके दिखाया है और प्रत्यक्ष को प्रमाण के आवश्यक्ता नहीं होती अता बीरबल ही विजय है स्पर्दा के इस पड़ाव को बीरबल जीच चुके हैं अरन तो अभी और भी बड़ाव शेश है तो बीरबल पूर तहा अभी ये स्पर्दा जीते नहीं है और पंडित राम विष्णा पूर तहा फारे नहीं है गुरुवर आप बीरबल को यहां लाएं महाराज बीरबल जैसे हीरे को हम खोच कर लाएं आप हमें हीरो का हाथ देना चाहते हैं इस भेड के लिए थन्यवाद महाराज गुरुवर यह हार बीरबल को पहना ही आप जी महाराज महाराज इस भेड के लिए धन्यवाद साथ में से छे कारिय अभी भी शेश हैं जो सब्वर प्थम इन में से चार कारिय पूर्ण करेगा वो विजेता होगा और वही विजेनेगर राज्य का अश्ट दिगज बनेगा यह पढ़ाओ यह कारिय भी अद्बुत है महल और उसके आसपास के विस्तार में पांच ताज अथाथ पांच मुकुट शिपाए गए हैं इन मुकुट को ढूनना है इसे ढूनने के लिए आपको संकेत सूत्र और पहलिया दी जाएंगी जो नहीं दिखता है उसे ढूनना है और ढूनने के लिए दृष्टी नहीं दूर दृष्टी के आवशक्ता होगी प्रत्यक ताज में अगले ताज की संकेत सूची चुपी होगी तो आईए हम पढ़ते हैं पहले ताज को पढ़ने की पहली काले घोडे पर सफेद सवारी एक उत्रा तो दूसरे की बारी हो रही है ऐसी तैयारी कि रहे ना जनता भूख की मारी माराज कहां कहां से पल्लिय ढूंब कर ला रहे हैं हमने सब देखा कि कैसे आप कल की उवक से हार गया है उत्तर मुझे भी पता था परंटू उत्तर पता था तो अपने पास क्यूं रखा उत्तर बेचकर मेरे लड़ो लेकर आना था क्या हमें पता है कि तू हमारे बिना जीत तो क्या हार भी नहीं सकता अब हम हम ओगे हैं तो देखना है । कैसे जिता देंगे हम कहां जारहे हैं। हां तो हम सब के साथ कहां जा रहे हैं। हम घोडों के अस्तबल में जा रहे हैं घोडों के अस्तबल में बीरबल पहेली सुल्जाने के लिए दिमागी घोड़े दोड़ाने परते हैं यह वास्ताफ कि घोड़े दोड़ाने की क्या वशक्ता है पहेली सुनियों और समझने की कोशिश करिये काले घोडे पर सफेद सवारी, एक कुत्रा तो दूसरे की बार, हो रही है कुछ ऐसी तैयारी के रहेना प्रजा भूक की मारी, अर्थात के जो आदमी महल का बना अधिक खाना गरीबों में बाटने जाता है, उसका पोशाक सफेद है, और घोडा शायद काला, तो सम्हावना ह कि ताज को अस्ताबल में छुपाया गया हो, वा, अधुत, अविस्मर्नी, अकल्पनी, अधुत्य, वेरबल लेश्वर ने आपको कितना मुद्धिमान बनाया है, सर्तिक हावीरबल आपने, अब हर किसी को आपकी तरा भगवान कैसे बना सकते, कुछ का है, कुछ नहीं हो, चली, चली, चलते, अम्मा पूछ रही है, के अस्तबल तो उस दिशा में है, तो हम इस दिशा में क्यो जा रहे हैं, क्योंकि मैं अस्तबल में नहीं जा रहा, मैं रसोई घर में गा रहा हूँ, अरे, पहली भूल गया, क्या, काला घोडा, सफेद सफारी, तुझे करो, और परिशान करना बंद करो, मेरा सही घर में जा रहा हूँ, यहां काला घोडा तो कहीं दिखाई नहीं दे रहा है, अरे, गधो, तुम्हें यहां कोई काला घोडा दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा है, अब यहां दिमाग के नहीं, महनत के आवशकता है, अस्तबल का चप्पा चप्पा डूमना होगा अच्छा, डूंटे डूंटे है विर्वाल जी गुरुजी, गुरु, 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 गुरुजी, टेके, रहें तरबार नाये, गुरुजी सुनो, सुनो जी, और अर्थ बताओ काले घोडे पर सफे सवारी, एक उत्रा तो दूसरे की बारी हो रही ऐसी तैयारी की रहेना परजा भूग की मारी बताओ गुरुवर, मुझे इस मंत्रकार्थ नहीं पताओ मुर्क, जाओ, दूर हो जाओ हमारी द्रिष्टी से रुकिये, क्या यहाँ आज कोई काला घोडा आया था? नहीं कोई और आया गया हो? नहीं ठीक है, जाइए अम्मा, यह तो रसोई घर है यहाँ तो कोई काले घोडे की तस्वीर तक नहीं लगाता इसे इस समय भी अस्ट दिगज बनने के नहीं खाने के सपने आ रहे है तब ही रसोई घर में आया है वो देखो ये तवा काला घोडा है उस पर रखी रोटियां सफेद सवारी और ये रसोई घर ही वो स्थान है जहाँ कोई भूखा ना रहे मिल गया पहली कार बत्त दनाले अबमा ये आटी करी असले सोने का अने का ताज है पंडित रामा जी भंडार ग्रह में और भी आटा का पात्र पड़ा हुआ है ले आओं ने ने उसकी कोई आवशक्ता नहीं है एक ही ताज था और वो इसी पात्र में ही था अध्वत पंडित रामकुष्णा अध्वत अब हम अगले ताज को खोजनी की पहली बढ़ेंगे एक फूल है लाल रंग का सर पे हमेशा सुहाए देश दूप में खिल जाता पर ख्याओं में मुर्जाए महाराच कृष्णा देवराय की महाराच कृष्ण देऎराय की महाराच कृष्णा देवराय की भूल है लाल रंग का सर अब यह जो महाराज ने पहली में जिसका वर्मन किया, वो फूल तो पहली में ही हो सकता है, ये बाग बगीचों में तो कदापी नहीं मिलेगा, बगीचों में राज है, पर उन तो महाराज के रत पर मिल सकता है राजगुर जी, महाराज भार सेर पर या प्रजा से मिलने जाते हैं? कैसी बाते कर रहे हो बीरभल? वो महाराज हैं, उन्हें सेर करने से या प्रजा से मिलने से कौन रोक सकता है? अरे मेरा अर्थ, के जो रत पर महाराज जाते हैं, वो रत का है? बीरभल, रत सदैव, महल के बागीचे के बाहर रुकवाया जाता है, वो वही है आईए, आईए, ये है वो रत, देख लिजे देख लिया, अब चले रुकिये, जब महाराज शाहिरत पर सवार होके जाते हैं, तो उनके सर पर एक लाल चाता होता है हाथो, आप कहना क्या चाह रहे हैं, हम समझे नहीं एक फूल है लाल रंक्राज, जो सर पर हमेशा सुहाए तेज दूप में खिल जाता, पर छाओं में और जाए हाँ, दो यही है वो लाल फूल करें विंभाई जीत थोल जीत लिया ओसे कि यह थोशचार जाए नहीं होता है सब्सक्राज़ और जोगे ने आर्थों को समझ़ा तो परिणाम मिला देखो पीफड यदि विजे शिरी का ताज अपने सर पर पहनना है तो सभी ताज हमें खोजने होंगे एक स्थधी में यदि आप मेरी सहायता ना करें तो किन्तु बंडित रामा कृष्णा की सहायता तो कर ही सकते तो इस समय पंडित रामा कृष्णा और बीरबल दोनों ने एक-एक ताज धून निकाला है अथाद एक-एक जीत दर्ज कर लिया आएए अब आरी है तीसरे ताज की जिसकी पहली दूसरे ताज में थी एक राजा की अनोखी रानी दूम के सहारे पीती पानी पिये तो रहे उसकी जवानी अन्यता है वो मरजानी हमारा अनुमान है वो जो राजा है वो अवश्य किसी नदिया का राजा है हाँ तभी तो उसकी रानी पानी पी पी कर पी पी कर जवीत रहती हाज गुरुजी हाँ मैं जहां सोच रहों संभवता तीसरा ताज महीं होना चाहिए अच्छा एक राजा की अनोखी रानी जो कभी पिये ना पानी अशार्दा महोदया तुम जाकर पानी पी कर आओ और पहेली को गलत मत दो रहाओ ऐसा नहीं था क्या था अपनित रामा किष्णा जी पानीत रामा किष्णा हमें आपसे कुछ साहता चाहिए गुरुवर समय ऐसा है कि यदि मैं स्वैम अपनी साहता करूं तो मेरे लिए अधिक अच्छा होगा तब कोई बात नहीं आप अपका हर्द मुझ से क्यों समझना चाहते हैं च्वके आफ्टा है कि ये पहेली का लगते हैं हाँ यदि आपकर हैं तो हम महाराज से काहकर पहली परिवर्थित करने की परात्ना कर सकते हैं अब दिखे न यह वेएक राजा की दो दो रानी एक प्रेम की दो कहाणी । बिछड जाय तोेरम मरजानी क्या ये गलत है गलत है आप सही कह रहे हैं ये पहिली गलत है जो आपने सुनाएगे ? ना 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 पंदित्रामा किष्णा, हमने जो सुनाई है वही सही बहली है, हाँ, हम गलत नहीं कह रहे है, हम शर्ट लगा सकते है, नहीं, बहली में तो कुछ और है, यहीं तो है, ऐसा हम नहीं, अम्मा कह रही है, आप कुछ और ही सोच रहे है, नहीं, पिये तो उसकी जवानी अन्य था मर जानी, ऐसा कुछ था आज गलत है पंडितिर्हांकिश्णा जी आपको हमारी बात पर विश्वास नहीं है चलिये जी के कोई बात नहीं परन्तु आप को जनम देने वाली मा उस पर तो विश्वास है न, बोली आप हमें अर्थ समझाने वाले थे हाँ वो सुनो जी अम्मा कह रहे हैं कि उन्हें उत्तर क्या थे बताओ पहले तताचारे को भेजिए उसके पास्चात ही उत्तर बताएंगी बोलिये ने पंदीतरामा किश्ना आप चुप क्यों बोलिये अच्छा देखिए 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 हमें लगता है कि मिछणने से रानी की मृत्ति है लेकिन हाँ यदि राजा रानी पर बहरा लगवा देऊ तो रानी कवी नहीं मारेगी पर लेकिन वो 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 इन सब में वो वो ताजका से आएगा देखिए तू अपना दिमाग क्यों खर्च कर रहा है जब मुझे उत्तर गया थे तो तो क्या थे तो बताती क्यों नहीं क्या है उत्तर अमा कह रही है कि पहले हम पहेली दोराएं ठीक है अमा एक राजा की दो दोरानी एक प्रेम की दो कहानी पिछर जाये जो कभी तो है मर जानी अरे इतना सरल ही तो है यह पहली महराज पर ही है महराज की ही तो दो-दोरानिया है तो महराज के ही कक्ष में होगा ताज अच्शक हो अभण है संच्वा जल्ड़ने चलते हैं हाँ क्या तुम हाराज के कक्ष में जाने के लिए तो मंत्री बर्सी अनुमती लेनी पड़ेगी अ कि अ कि अ कि अ कि अ पंधी दिनामा कृष्णा की ऐसे साहिता की यह समस्त विजणेगर में कोई उसकी साहिता नहीं करेगा अरे भीबल, हम तनिक उस और क्या गए, तुम सब यहाँ चड़े आए, क्यूँ? क्या देख रहे हो? है? मुस्कुरा क्यों रहे हो? हे भगवार! एक राजा की अनूखी रानी, दुम के सारे पिये पानी, पिये तु रहे उसकी जवानी, अन्यता है वो मर जानी! दिया है पहली का है, ये दिया है पहली का है, वाँ भीरबल, वाँ भीरबल! परन्तु ताज का है? ताज खोजे बिना कारिया पूर नहीं होगा मिल गया मिल गया ताज मिल गया ताज मिल गया ओ अमेश्वरी तुम क्या तब से पांचवी बार पलंग का भमन कर रही हो एक बार में नहीं मिला तो क्या दूसरी बार में चमतकार से ताज मिल जाएगा क्या जिसे तुम महाराज के समूख प्रसुत कर दोगी हमने पहली का अर्थी गलत समझा है एक शब नहीं सुनना मुझे तुम्हें नहीं कह रहा हूँ अम्मा को कह रहा हूँ अम्मा शांत मुझे दोग्षंड शांती से सोचने दो एक राजा की अनोखी रानी तुम के सहारे पीती पानी जब तक पिये रहे जवानी ना पिये तो मर जानी अम्मा हमें भ्रमित किया गया है चलू हुआ है हमारे साथ मैंने जो अभी दोहराई वो ही सही पहिली है और उसका उत्तर है दिया अर्थात महल का दीप स्थम अरे आईए आईए पंडित रामा किष्णा बिल्कुल सही स्थान पर आये आप धनी मैनी जी गुरुजी तनिक पंडित रामा क्रिष्णा से थोड़ा खेद व्यक्त कर दीजिए इन्हें आने में थोड़ा विलम हो और ताज हमें मिल गया अब ये ताज हम स्वयम अपने हाथों से महराज को देंगे बंडित रामा क्रिष्णा तुम्हारी हार और बीरबल की चीत के बीच पात्र एक ताज की दूरी बिलबल तु एक दोगे बाद निकला तुने लामा की जाथ चल गया उचे गुम्हारा गया मैंने तुम्हें अपना भाई और अम्मा ने तुम्हें अपना पोत्र माना था जी सब देखके हम क्या समझे हाँ पनित रामा क्रिष्ण जी क्या आपको भी लगता है कि मैंने आपके साथ चल किया है यदि हाँ तो मैं अभी सी समय प्रतिस परदा छोड़के चला जाओं नहीं चल तो हुआ है किन तु जानता हूं कि तुमने नहीं किया गुरुवर्ण ने किया है यह भी जानता हूं कि छलने वाले से अधिक दोश चले गए व्यक्ति का होता है कि तो तुम भी याद रखना विर्बन कि हर वो जीत जो चल और कपट के खोकले आधार की नीव पर खड़ी होती है वो कभी भी गिर कर धराशाई हो सकती है अच्छत है मैं आपकी बात ते सहमेत है और मैं वच्छन देता हूं कि अपसे इस प्रदिस परदा में मैं कोई छल नहीं होने दोगी हे मा नजाने अगली पहेली क्या होगी अब पारी है चौथे ताज को ढूलने की और उसकी सुची कुछ इस प्रकार है जिसका फ्रेम बेमिसाला जवाब है जिसके चर्णों में चारो धाम है जिसकी पूजा हर कहीं तमाम है जिसे अपने सारे बच्चे प्यारे हैं वोई तो इस जगत का निर्माता है इस पहेली में जिसका नाम आता है उसी के पास आपका भी काम आता है कुछ की कठीन लग रही है पहेली ये तो आप लोग पहेली सुल जाए है हम चलते हैं महाराज कृष्ण देव राइकी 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 हम उत्तिर के लिए विजयनगर के सभी मंदिरों में जाएंगे चलो चलो आईए वहीं चली आओ जाओ मंदित रामकृष्णा हमारे अनुमान से यह अब तक की सबसे सरल पहली है मंदिरों में जाईए और ताज लेकर आईए चलो शीगर करो वो लोग यह से चले गए यह किया किसी प्लखी की आने की प्रतिक्षा कर रहा है, पता भी है विजयनगर में कितने मंदिर चलो शीगर चलr नहीं अमा मुझे केबल मा के मंदिर में जाना है परंटू परंटू अ किउ जाना है जिसे अपने सारे बच्चे प्यारे हैं वो ही तो इस जग का निर्माता है और निर्माता में ही माता का शब्दा आता है जिनका नाम इस पहली में भी है कर दो जिसे इस जग कर दोड़ा आता है तुम्हारे आशिर्वात से मुझे जीवन के हर कठिन से कठिन कारे में सफलता मिली है आज इस परिक्षा की घड़ी में भी तुम्हारे ही क्रिपा रही तुम्हारे इस चर्णों की भेट को तुम्हारा आशिर्वात समझ अपने साथ लिये जा रहा हूँ ये हमारे पास चोथा ताज आ गया है जिसे धून निकाला है पन्नित राम गृष्णन इसकार थिये हुआ कि दोनों प्रतित्वर्दियों ने दो दो ताज ठून निकाले है इस समय प्रतियों की ताके इस दूसरे पड़ाओ में दोनों प्रतित्वंदी दो दो की बराबरी पर है और अब बारी है पाँचवे और आखरी ताज को ठूनने की जो भी इस पाँचवे और अंतिम ताज को ठूनेगा वही इस दूसरे पड़ाओ का विजेता भी होगा जब ता दिगजो के अनुसार इस कार्य को फून करने है तू आपको दूर दृष्टी की आवश्यक्ता हो दूर दृष्टी तो हमारे पास है आये देखते हैं किसके पास है वो दूर दृष्टी पढ़ते हैं सुची पत्र पाचवे दाज के लिए विश्रू का जौन्ष है महान जिनका पंच है मानते हैं वो गुरु जिने उसी में जीवन का सारांश है वीरभल ए महाराज तो पहली का क्षिर्त बढ़ाते जा रहे हैं बढ़ाती जा रहे हैं वो कैसे पहली पहली राज महल के अंदर तक सीमित थी उसके बाद राज महल से बाहर निकल कर विजे नगर के समस्त मंदरियों तक पहुँच गई और अब सीधे विश्ण वोगान तक पहुँच गई क्या बाद है इस पाँचवी संकेत सुची के विशे में किसी की प्रतिक्रिया नहीं आई तो क्या हम यह मान ले कि इस पाँचवी और अंतिम ताज को ढूनने के लिए आप दोनों में से कोई भी सक्षम नहीं है भाराज जी पंडित रामकृष्ण भगवान विश्णू का जो अंच है महान जिनका वंच है वो तो हम सब के महाराज स्वैम समराज श्री कृष्ण देव राए है और जिन्हें आप अपना गुरू मानते हैं उन्हीं में अपने जीवन का सार पाते हैं और वो सार ही आपके जीवन का सारांज है गुरूर ब्रह्मा, गुरूर विश्णू, गुरूर देवो महेश्वरा गुरू साक्षात परब्रह्मा, तसमेश्री गुरुवे नमा गुरूर, मैं आपसे आग्रे करूँगा कि कुछ क्षणों के लिए अपने आसन से उठ जाएं हाँ, है? पर्लित रामाकृष्णा है आप हमें हमारे स्थान से उठने के लिए क्या कर हमारा आपमान कर रहे हैं और उपर से आप उसे विनुदी की संग्या दे रहे हैं? क्या है ये? गुरुवर, कृपिया रुष्ट ना हो और पंडित रामाकृष्णा को सयोग दे जी माराज है? प्रुवर, क्या है अद्धोत पंडित रामाकृष्णा हमारे अगल में ताजुर हम ही नहीं पता चला यह अगार इस पाँचवी पहले की पंक्तियों में गुरुवर के प्रती जो हमारा प्रेम है जो समान है जो उसने है उसका उल्ले किया है और हमें अत्य अत्य प्रतुनता है पंडित रामाकृष्णा के आपने हमारी भावनाओं को समझा और जो दूसरों की भावनाओं को आदर करते हैं, समझते हैं चीत स्वयम उनकी तरफ चल कर आती है तो इस प्रकार पाच में से तीन ताज पंडित रामाकृष्णा ने खोश निका लें और स्पर्दा के इस पढ़ाव के विजयता आप हुए हैं पंडित रामाकृष्णा तो इस प्रकार पहला पढ़ाव विर्बल जीते हैं और दूसरा पंडित रामाकृष्णा और जैसे की इस स्पर्दा की प्रथा रही है जो विजयता होगा उसे पुरसकार मिलेगा तो अब बारी है तीसरे बढ़ाव के आरंब की दो दर्बान है सीनातान एक है सच्चा एक है जूटा दो द्वार आमने सामने एक नर्ख को खूलता दूसरे से स्वर्ग मिलता पूछना है केवल एक ही प्रश्ट वो भी बस एक ही बात और खोल कर गर आर और पार जाना है स्वर्ग के द्वार आप सब देख सकते हैं कि आपर दो द्वार हैं आमने सामने दोनों के समीब एक एक दर्बान खड़े हों इन में से एक दर्बान प्रश्ट बोलता है और दूसरा हमेशा जूट बोलता है अब दोनों प्रतियोगियों को क्या करना है इन दोनों को किसी भी एक दर्बान से एक प्रश्ट पूछना है परंदूस परंड रहे किसी भी एक ही दर्बान से केवल एक ही प्रश्ट पूचा जा सकता है उसके पश्चात आपको अपने विवेक से ये निर्णे लेना है कि कौन सा द्वार खोला जाए यदि आपने स्वर्ग का द्वार खोला तो आप जाई होई और यदि नर्ग का द्वार खोला आपसे तो आप पराजित हो गए ओ अच्छा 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 एक और धान पुर्वक सुनने वाली पात है दोनों में से जो भी प्रतियोगी सर्वब्थम प्रश्ट पूछता है और द्वार खोलता है और वो यदि स्वर्ग का द्वार हुआ तो दूसरा प्रतियोगी बिना प्रश्ट पूछने के अफसर ही पराजित हो जाएगा परन्तु महराज इससे विप्रिद भी तो हो सकता है जी मामंद्री जी आपका कथन बिलकुल सत्य है यदि प्रतियोगी नर्क का द्वार खुला तो जो दूसरा प्रतियोगी है वो बिना किसी प्रयास के ही यह प्रतियोगी तक जीच जाएगा अता हम तत्तर हैं ये देखने के लिए कि आप दोनों में से कौन सर्व प्रतन द्वार खोलने का प्रयास करेगा वीरबल, ये कैसे ग्यात होगा कि कौन सा दर्बान सक्ते बूल रहा है, कौन सा जूट बूल रहा है हमें तो जहरे सी ये दोनों तप्टी लग रहे है ये पहली तो चक्रवी जैसी है राजगुरु जी, ये बेहर जटल और कठन सी पहली है इसके हल के लिए हमें धर्बान के उत्तर पर निर्बन ना रहकर पहली में हल खोजना होगा परंतो उसके लिए हमें गंबीरता से सोचना पड़ेगा हाबद सोच तो बंडित रामा कृष्णा विरा है और सोचने वाली बात ये है कि ये सोच क्या रहा है ये बंडू रामा किसी भी द्वार को खोलने से पहले अपने मस्तश के सभी द्वार खोलेना और शांती से विचार करना रामा हाँ बंडू तो बता रामा अब क्या करेगा स्वर्ग का द्वार खोलूँगा अच्छा तो क्या तुझे उद्धर क्या है पता है नहीं किन्तु प्रस्ट क्या पूछना है ये पता है सुनिये देखिया पहली कौल करने के लिए पहले मत जाएगा क्यों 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 क्या देख उस गुर्वर के चहरे को उस पर साफ लिखा है कि उसे उत्तर ग्यात नहीं है और ऐसे में जब बीरबल पहली हल करने जाएगा तो दर के नरकदवारी कुलेगा अम्मा ये समय बीरबल के डर पर डाउन लगाने का नहीं है महराज मैं पहली का हल निकालने ही तू दर्बानों के समीब जाने की अनुमती चाहता हूँ क्यों बीरबल मौद है आपको कोई आपती तो नहीं नहीं महराज कोई आपती नहीं दर्बान महोदे यदि मैं उस द्वार के साथ खड़े दर्बान से ये पूछू कि स्वर्ग का द्वार कौन सा है तो वे किस द्वार की और संकेत करेंगे हन्यवाद से खर्दीर थर्म चरते खर्म हुर्डबन हिसे घ्रसेत याओ डेफ याओ ह क्जाड़ पपपपपनावी याओ प्रतियोगिता एक मानसिक त्वंद है और प्रतियोगिता का उद्देश्य ही है इन दोनों की मानसिक शक्ति की सही पैचान करना तुम्हारा जिसका अर्थ ये हुआ कि प्रतियोगि उसी पहली में विजेई घोशित किया जाएगा जिसका हल वो अपनी बुद्धी से करेगा ना कि किसी संजोग से अब देखिए पंडित रामागिष्णा ने जिस पहली को हल किया है हो सकता है कि उन्हें उसका उफ्तर गयात ना हो मात्र संजोग से द्वार खुल गया हो क्यूंकि दर्बान ने जो द्वार दिखाया वो तो पंडित रामागिष्णा ने खोला ही नहीं गुरुवर, हम आपके तर्क से सहमत हैं गुरुवर, ये वाला द्वार खोलना ही नहीं था क्योंकि ये नर्क वाला द्वार है क्या दिए clinical से एड़ाएष नहीं थीड आर खोल सी नहीं 1946 कि ये नर्ड में से तर्क सिव में। मैं थे हो तरे खोल रड़ Давай पक्या हा झाल tow रहा ऱुका एना नही है जहीं जहीं तर्क का भेस अर्डiva विद्धिToday, विद्धि bic' क्यों विद्भ army कि आप क्या मानते हैं इसकी भी महराज मैं समझ गया पंदित रामा जी ने दःवान के बतायवें दॉबार को ना खुलके दुस्रा अदौबirie क्यों खोल अदुध विद्भ विर्भ!? हम चाहते हैं कि आप अब तमस्त दर्बार को ये बात समझाएं जिससे सईयों को कोई संदय ना रहे महाराज प्रस्ने एक था और उटतर देने वाले दो एक सच बोलने वाला और एक जूट बोलने वाला यदी पंडित रामा जी जिसकिसी भी दर्बान के पास गए समझे कि वो जूट बोलने वाला दर्बान था और उन्चे उन्होंने ये पूछा कि यदी मैं सामने वाले दर्बान से पूछू कि स्वर्क का द्वार कौन सा है तो वो किस और संकेत करेंगे क्योंके इनकी प्रकृती में ही जूट बोलना है तो यह जूट ही बोलेंगे और नर्क द्वार की ओर संकेत करेंगे अब समझे यदि पंडित रामा जी सत्य बोलना वाले दर्वान के पास गए और उन्हेंने उन्चे भी यही प्रश्ण पूछा कि यदि मैं सामना यह दर्वान से पूछू कि स्वर्थ का द्वार कौन सा है तो वो किस ओर संकेत करेंगे क्योंके यह सत्य बोलते है तो वो सत्य ही बोलते और नर्क द्वार की ओर संकेत करते है अब पंडित रामा जी का चत्वराय भरा प्रश्ण ही इस प्रकार था कि दोनों स्तिती में संकेत नर्ग द्वार की ओरी होता इसलिए पंडित रामा जी ने दर्बान के बताए हुए द्वार को ना खोई कर दूसरा द्वार खोला महाराज मुझे भी उसका दुक्तर तभी समझाया जब पंडित रामा जी ने ये प्रश्ण पूछा तो बिना किसी संदे के ये जीत पंडित रामा जी की हुई है अथो मुझे पंडित अथो पंडित रामकृष्णा आपने पुना एक बार ये स्थापित कर दिया कि आपकी सोच सक्षम भी है और दूर दर्शित भी और बेर्बल महोदाई आपने जिस प्रकार अभी-अभी फलका वर्णन किया हमें लगा कि आप फलके बिल्कुल करीब पहुँच गए थे अर तो पंडित रामकृष्णा पहले पास ही मार गए तो इस प्रकार इस पड़ाव के विजेता है पंडित रामकृष्णा अब तक तीन पड़ाव पूर्ण हो चुके हैं जिन में से दो पड़ाव पंडित रामकृष्णा जीच चुके हैं और एक जीत पीरभल महादे ने अपने नाम कर ली है पीरभल पीरभल कुछ परो हम दो एक से पीछे हैं राजगुरुजी पीछे वर्ष्णा परन तुहारे नहीं पंडित रामकृष्णा जी के साथ खेलने में हमें बहुत आनदार है है वीरसिया किसी है हमारे पूछनिय सब्त दिग्जद्वारा दोनों प्रदीद्वंदियों के लिए चौती चुनौती आ चुकी है इसे पढ़ने जा रहे ठान से सुनियेगा समय बीथता है समय हमारे हाथों में नहीं किसी के पास भी उतना ही समय है जितना सब के पास होता है अतहर दिन के आठ प्रहर बस उसका उप्योग हर कोई अलग-अलग करता है इस चौती चुनौती का अधार समय है आपके समक्ष दो रसियां पड़ी है और ये दोनों रसियां समय की सुचक है इस चुनौती में दोनों प्रतियोगियों को समय को बानने की अपनी कला का प्रदर्शन करना होगा महराज परंतु समय को कोई किस प्रकार से बान सकता है मामद्री जी फड़ा धैरे रखे और देखिए ये इतने वाला ये कैसे संभव कर देता है इन दोनों में से प्रतियक रशी को जलने में एक पहर लगता है और दोनों को जलाने में दो पहर अभाप की चुनौत ये है कि आप इन दोनों रशी को कोने पहर में कैसे जलाते हैं कि उने बहर में जलादेंगे कि उने बहर में कैसे जिलेगे कि महाराज आपके दिये गए कारे को संपन करने के अरूमती चाहता हूं अवश्य पढ़ने तरामकिष्णा आपको कोई आपती तो नहीं नहीं महाराज मुझे कोई आपती नहीं आए बिर्बल महौद है महामंतर जी मुझे एक ऐसा दीपक्चे जिसके जियोती की लोग इतनी शक्ति शाली हो कि रस्या जला सके अरे जला क्यों रहे आप महाराज मैंने दोनों रस्या जला दीए जला कि एक तो पुझेत commissions हढ़च़र किर। čार्ल महाराज, जिस रसी को दोनों छोर्चे जलाया था, वो पूरी जल चुकी है इसका मतलब क्या आधा पैर हो चुक है और जिस रसी को एक छोर्चे जलाया था, वो उसे बादी जली ये बाद तो सही है, इसी हम पुष्टी करते हैं महाराज, अब इस आधी जली रसी को हम दूसरे छोर्चे पर जला देते हैं और इसे पूरी तरह जल्ले में एक चौथाई पहल रहेगा महाराज, इस तरह आधा पहर और एक चौथाई पहर हुआ पोना पहर तोनों रस्या पोने ही पहर में चल गई, अधा कार्य संपन हुआ अधाँ अब तक हम चार पड़ाव पार्श कर चुके हैं और इन चार पड़ाव में पनित रामगिष्णा और विर्बल महोदाई दो दो जीत अपने नाम दर्श करके बराबरी बराव पहुचें आप दोनों ने अपनी कुशलता का जो प्रदर्शन किया है अद्वत बराबर की टक कर दिये आप तोनों ने अब समय आगया है पांचवे पड़ाव की ओर जाने का इस पांचवे पड़ाव में छे प्रश्ण दिये गए हैं सब्त दिग्जजोद्वारा और उनी के अनुसार इन छे प्रश्णों का केवल एक ही उत्तर है छे प्रश्ण का एक ही उत्तर? हम दौर आते हैं पांचवे पड़ाव में छे प्रश्ण है और छे प्रश्णों का केवल एक ही उत्तर है जो सही उत्तर देगा वो भी जेता होगा है छे प्रश्नों का एक उत्तर होना असंभव भी नहीं है असंभव से भी असंभव का रहे है राजगुरु जी बेना प्रश्न जाने ये कैसे ग्यात होगा यह भी है तब तर दिग्ज़ को यह भी कहना है कि यह पाँचवा पड़ाओ किसी भी ज्यान से अधिक तत्व ज्यान से संबंदित है ज़िए आप तयार है तो हम सूची पढ़ते हैं ज्यान पुरुक सुनिएगा वो क्या है जो इश्वर से बड़ा है वो क्या है जो शैतान से बुरा है वो क्या है जो गरीबों के पास है वो क्या है जो दन्वान चाहते हैं वो क्या है जिसे घ्रेंड करने से मृत्य हो सकती है वो क्या है जो मृत्य के पश्चाथ भी हमारे साथ आता है महराज दिखा कि ये टत्व जान से संबंदित है और हमें ये तो दिखाएने पड़ रहा है ऐसा क्या हो सकता है जब कोई प्रश्ण आरहम होता है तो उसका आंथ होता है इन छे प्रश्नकों क्या अलत है तो था नहीं क्या है पता नहीं यह कैसी वस्तु है जो है भी और नहीं भी पंडित रामा कृष्णा तो बीरबल को ऐसे देख रहा है जैसे बीरबल के चेहरे पर उत्तर लिखाओ में जो भी प्रतियों की चाहे अपने उत्तर से अवगत्करा सकता है यदी वो उत्तर तक पहुँच गया हो तो महराज यदी आग गया हो तो इन उत्तर देना चाहता हूं अवश बीरवल बीरवल अकारन शीक्रिता मत दिखाओ समय लो समय लो समय लो पिर उत्तर दो उत्तर किसी की प्रतीक्षा नहीं करता राजगुरेजी तो बीरवल महुद हैं क्या है आपका उत्तर अर्थाद क्या है वो वस्तू कुछ नहीं यह कैसा उत्तर है विरवल महुद है वैसा ही जैसे सब्तर दिख्जों का प्रशन है विस्ताथ समझाने के लिए मैं आपसे प्रातना करता हूं महाराथ के एक एक करके प्रशन दोराकर मेरा सयोग करें यह क्या साहिता मांगली महाराज को काम पर लगा दिया रवश वो क्या है जो इश्वर से बड़ा है कुछ नहीं इश्वर से बड़ा तो कुछ होता ही नहीं है वो क्या है जो शैतान से बुरा है कुछ नहीं शैतान से बुरा क्या हो सकता है वो क्या है जो गरीबों के पास है कुछ नहीं करीब है इसलिए उनके बास कुछ नहीं है वो क्या है जो धन्वान चाहते हैं कुछ नहीं धन्वान क्या चाहेंगे वो क्या है जिसे ग्रहन करने से मृत्तियों हो सकती है कुछ नहीं किते आप कुछ भी नहीं ग्रहण करेंगे तो आपकी मृत्तियू ही हो जाएगी। और वो क्या है, जो मृत्त होने के पष्याद भी हमारे साथ की जाता है। कुछ नहीं, हमें जन्म के बाद सब कुछ इसी लोग के मिलता है महारास। मित्यो के बाद उसे यहीं छोड़के जाना पड़ता है in सबी प्रश्णों का एक ही उत्तर है कुछ नहीं और यह सबी ज्ञान के नहीं अपिकुन तत्व ज्ञान के प्रश्ण i.e. अधखोद, फिर्बल महदाइब इन सबी प्रश्णों का एक ही उत्तर भा जो आपने दिया, कुछ ने, अज़ बत्व पाँच पड़ाव पूर्ण हो चुके हैं और इन पाँच पड़ाव में बीरबल महोदई ने तीन दो से बड़त हासिल कर लिये छटे पड़ाव की और यदि गड़ पड़ाव तर्ग ज्यान पर आधारिथा तो ये पड़ाव पारिवारिक्ता पर आधारिथा का जाता है किसी भी व्यक्ति की पहचान उसके परिवार से बनती है कहा ये भी जाता है कि जो परिवार एक साथ उजा पाठ करता है एक साथ भोजन करता है, एक साथ अपने सुख दुख बाटता है वसदेव एक साथ ही रहता है तो ऐसे ही एक आदर्ष परिवार के लिए एक भोज का आयोजन होता है और इस भोज में परिवार के सभी सदस्य उपस्तित है ये केवल इस चनौती की भूमी का भांदी है हमने अब प्रश्न की बादे एक आदर्ष परिवार में जिसमें एक सामुईक भोजन का आयोजन हुआ है उसमें एक दादा है एक दादी है, दो पिता है, दो मा है, चार संतान है तीन पोते भी हैं, दो बेटे हैं, दो पुत्रियां हैं और हाँ एक सास और एक ससुर भी है और याद रखिएगा, पुत्र वदु भी है और घर में मात्र एक चौकी और कुल मिलाकर केवल साथ की आसन है अब कठीना यह है कि इस पुरे परिवार को एक साथ बैठ कर इस भोज का आनन्द ग्रहन करना है ना कोई खड़ा रहेगा, ना कोई चौकी पर बैठेगा ना कोई एक दूसरे पर बैठेगा, ना किसी गोद में बैठेगा यह तो बहुत बड़ी समस्या होगे नहीं इतना बड़ा परिवाद उस साथ आसन का तो आप चुनौत ही यह है कितना बड़ा परिवाद एक जौकी और केवल साथ आसन पोज कैसे होगा इस प्रश्ट का उत्तर आज नहीं देना है कल देना है हम आशा करते हैं कि बीरबल महोदाई पंडित रामकृष्णा आप दोनों इस प्रश्ट को ठीक से समझ गये होंगे तो आपके पास एक दिवस का समय है आप जाहिए विचार कीजिए अल ठून कर लाइए और कल उना दर्बार लगेगा और आप में से किसी एक से उचित उत्तर की अपिक्षा रखी परन्तु इसमें एक शर्ट मी है कल जब यहां पर आप अपने अपने उत्तर लेकर उपस्तित होंगे तो अपने साथ जैसा वर्णन दिया गया है वैसा ही एक परिवार भी लाना होगा यहां राज दर्बार में एक होज आयुजित करना होगा और सभी के समख्ष आपको पुचित उत्तर ठापिद करना होगा यदि बीर्बल मौदय इसका उत्तर देते हैं इसका हल ढूण निकालते हैं तो वो पूरी प्रदिसपरता जीच जाते हैं और यदि पंडित रामकृष्णा कल हल ले आते हैं तो दोनों पुना एक बार बराबरी पर आ जाते हैं फिर हम चलेंगे साथ पे बढ़ावकियों तो कल पुना भेठोगी सवा यहीं समाप्त होती है अगर हम दादा को यहां बिठा दे पोता और बहु वहां बैठेंगी और पुत्रवदू धनी समझो तुम पुत्रवदू और मनी तुम दादा हो और हम इस घर के पुत्र हैं हम इस घर के पुत्र हैं अच्छा अमीर बल्ली यह बताएए आप क्या बनना पसंद करेंगे मैं मात्रव पहेली हल करने की इच्छा रखता हूं अब पहेली कुछ है यह इसे इतना बड़ा परीवार एक साथ साथ आसनों पर बैटके कैसे भूजन कर सकता है हाँ वही तो सही क्या रहे हूं मुझे उत्तर मिल गया है अरे वह क्या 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 उत्तर मिला देख परीवार में 20 लोग हैं और बैठने के लिए कुर्सिया साथ हैं हाँ तो हर कुर्सी को बढ़ा कर दे कि उसमें एक कुर्सी में तीन लोग बैठ सके बस उसके बाद और परीवार साथ में बैठके भूजन कर सकता है वहां वहां क्या उत्तर दिया है ऐसे तो एक स्थान और बढ़ जाएगा 21 लोग हो जाएगे तो एक काम करना उस स्थान पर तुम बैठ जाना वर ऐसे लड़्डू खाना हाँ चलेगा तोड़ी देर के लिए अपना मुँ बंद रखो और मुझे दिमाग चलाने दो क्या चलाने दो है तरे पास तुझे पारिवारिक प्रश्ण का उत्तर इसलिए नहीं मिल रहा क्योंकि तू फ्वयम पारिवारिक नहीं अरे तू घर पर रहता ही कि परिवार क्या है स प्रम जा सके रामा इनको समझा कि परिवार तो तुझसे ही बना है तुझे इस परिवार का पुत्र पिता और पती भी है हाँ बंधू तेरी बात विचार करने लायक तो है किन्तो इसके लिए मुझे बाहर जाना होगा कहां एक परिवार को ढूंड़ने हुँ नहीं मिला नहीं मिला नहीं मिला नहीं जो प्रस्ण में वर्नित परिवार से मिल करता हो हाँ गुरुजी इतनी तो कभी हमने मंदर की घंटिया नहीं बजाई जितना सुबह से लोगों के दुआर खकटा रहे हैं और पूछने जा रहे हैं भाई तुम्हारे घर में सदस्य कितने हैं कैसी मुसीवत है गुरुजी किसी क्या चार सदस्य तो किसी क्या चालीस सदस्य है भगवार यदि हम परिवार ठूंद भी लेंगे उन्हें साथ आशनों पर कैसे बिठाएंगे? वो सब बात में सोचेंगे पहले परिवार तो मिले हम माराथ से क्या कर और आशन लगवा देंगे? महल में कमी नहीं आसनों की यदि परिवार ही नहीं मिला तो भोजन कैसा? पूरे भीजे नगर में एक भी आदर्श परिवार नहीं मिला कोई अच्छा भाई नहीं है किसे पुत्र वदु की अपनी साथ से नहीं बनती है कोई वेक्ति किसी से प्रेम करता है किसी से नहीं करता है अलक अलक वेक्ति से अलक अलक रिष्टा है शिफ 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 शि और पृजय हमोंगी ये सारी बाते बाद में करते है राजकुरुजी अभी दर्बार जाके перे घंद सारी जाके महाराज को उत्तर देना चाहि है हाँ, त्विरंक किस का। फटो महाराज की जैहो महाराज महराज प्रतिसपर्धा का निरने हो गया पंडित रामा किष्णा की पराजाए और बीरबल की विजय हो गई पुर्वर यह आप क्या कहने है महराज वही कह रहे हैं जो कुछ ख्षनों के बाद होने वहला है अर्थाद बविश्य बता रहे है महराज बीरबल उत्तर देने के लिए पुरन तयार है परंद गुरुवर प्रतम अफसर तो पंडित रामा किष्णा को दिया जाएगा महराज कैसा अफसर? कौँसा अफसर? जब कोई अफसर लेने वाला उपस्तिती न हो तो उसे अफसर कैसे दिया जा सकता? गुरुवर पंडित रामा किष्णा यहां पर उपस्तित है बस आप ही की प्रतिक्षा हो रही थी वो अपना उत्तर लेकर यहां पर पहुंच चुके महराज पंडित रामा किष्णा को हम देखते ही पहचान जाते हैं वजत्तिर प्राणी जो हैं हमें यहां कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं गुरुवर पंडित रामा किष्णा और हमारे बीच में वो पर्दा है पर्दा? पंडित रामा किष्णा प्रणाम गुरुवर कैसे हैं आप? महाराज मैं यहां एक परिवार को अमंत्रत करने की अनुमती चाहता हूं अबश्य धन्यवाद महाराज खृपया आप सब यहां एक साथ आ जाएं और इन साथ स्थानों को ग्रहन कर लें आई विराज तो महाराज यह है वो परिवार जो यहां एक साथ बैट कर धोजन करेगा माता पिता पुत्र पुत्र वधु एक पोता और दो पोतिय यह कैसे संभाव है पंडित रामा किष्णा आपको ठीक से दिखाई नहीं दे रहा है यह तो मातर साथ है जबकि प्रश्ण के उन्सार परिवार में 22 सदस्य थी राज गुरु जी पंडित रामा जी का उत्तर सही है मंत्रीवर क्रिपया गुरुवर के लिए एक बार पुनेश्ण दोरा देंगे अवश्य पंडित रामा जीक्रिश्णा गुरुवर इस परिवार में एक दादा दादी हैं दो पिता हैं दो माता हैं चार संतान हैं तीन पोते हैं दो पुत्र और दो पुत्रिया हैं और हाँ एक सास और एक सशूर भी है और एक पुत्र बदू भी है लेकिन यहां थुस साथ त सद्संदेख अभी बताता हूं गुरू कि छिभ्या आप बदेखे के मैं एक मा हूँ, पत्नी हूँ, पुत्र वधू भी हूँ। मैं एक पिता हूँ, एक पुत्र भी हूँ, और एक पती भी हूँ। धन्यवाद। और महराज इन तीनों में एक पोता है और दो पोतियां है। एक पुत्र है, दो पुत्रियां है। तो महराज ये है वो परिवार जो इस समय सामूहिक भोजन समारों में आमंत्रित है क्रिप्या देख लीजी कोई रह तो नहीं गया नहीं बड़ित रामकृष्णा सब याबर उपस्तित हैं वो भी एक साथ क्रिप्या इन्हें भोजन परोज दें बहुत अच्छे पंडित रामकृष्णा बहुत अच्छे अच्छे पंडित रामकृष्णा महाराज प्रश्ण तो इस प्रश्टता से हल हो गया किन्तु प्रश्ण की पीछे सबत दिगजों का जो उद्देश्य था वो साफ नहीं हुए महाराज इस प्रश्ण की सीख ये है कि हम सब हमारे जीवन में बहुत सारे चरित्रों और रिष्टों को निभाते हैं और परिवार लोगों से नहीं अफितु एक दूसरे के प्रती प्रेम और स्ने के रिष्टों से बनता है अधोत पंडित रामगृष्ण पंडित रामगृष्ण ने नाकेवल इस प्रश्ण का साही उत्तर दिया है अफितु इस प्रश्ण में चिपी हुई सीख से हम सभी को अफ़कत कराया है अधोत पंडित रामगृष्ण इस छठे पड़ाव के विजेता आप होए तो अब तक छे पड़ाव पूर्ण हो गए और पंडित रामगृष्ण और बीरवल महादय दोनों तीन तिन अंक लेकर पुना एक पार पराबरी पर खड़े हो गया है यहाँ पर मेरा यह कहना नहीं बारे होगा कि जिस प्रकार आप दोनों ने इस अधुत इस अधुत्य अध्वन्द का प्रदर्शन किया है यह संदे विजेनगर राजे की गरीमा में प्रिद्धी हुई है आप दोनों का धन्यवाद और अब तात्वा पड़ाव अंतिंपड़ाव निर्डायक पड़ाव यह पड़ाव जो भी जीते गा वो पनेगा विजेनगर राजे का अस्त कर च महाराज अनर्थ हो गया बहुत बड़ा अनर्थ हो गया महाराज क्या हुआ कोत्वाल महराज हमारे राज्ज का सोना जिस राज बंखी में आ रहाता महराज उस वाहन को उस भूतिय डाकू ने तीसरी बार लूट लिया महराज वाहन तो आ गया महराज पर अंतु एकदम खाली संभव महराज ये बड़ी दुखत सूचना है कि हमारे विजय नगर राज्ज का सोना लूट लिया गया परंतु महराज जितनी बार उस लुटेरे डाकू के बारे में हम कुछ जानकारी प्राप्त करने का प्रयास करते हैं उतनी बार हमें कोई भी सुराग नहीं मिलता और मिलती है तो केवल कहानिया कुछ लोग का कहना है कि वो एक प्रुत डाकू की आत्मा है जो हवा की तरह आकर सोना लूट कर चला जाता है यह कैसे संभाव है महामंत्री जी सोना लाने की हमारी व्यवस्ता कैसी महाराज एक सुरक्षित बग्गी में एक लोहे से चार पर्तों से बना मजबूत बख्षे के अंदर उस सोने को रखा जाता सोना रखने के बाद उस बख्षे को ताला लगा दिया जाता सब पस्चाथ वो बग्गी विजयनगर के लिए लिकलती है महाराज रास्ते के अंतिम पड़ा उपर आती है काली घाटी और महाराज ये वही काली घाटी है जहाँ पर उस लुटेरे डाकु का कहर हुआ करता था और लोगों का कैना है कि वहाँ पर उसकी आत्मा भटतती है महाराज एक दूविदा ये भी है कि विजयनगर आने का एक मास्त्र रास्ता काली घाटी से होकर ही यहाँ पर पहुँचता सिपायो जो गर्जल्य हो जाओ जाओ जड़रेखो आगे पिते है डाए भाई लगे दो का ज़रेखो सिपायो आगे परो परो नो परो और जब वो बग्गी हमारे राज कोश में पहुची तब बक्सा खाली निकला महराज महामंत्री जी शन की बात है ऐसी घटना का होना विजयनगर राज्य की सुरक्षा वेवस्था पर पश्चनची नखड़ा करता है उस थन से हम विजयनगर राज्य की प्रजा के लिए कल्यार कारी कार्य करने वाले थे महामंत्री जी और ये विजयनगर की प्रजा के साथ अन्याय है और हमारे लिए असैनिया है ये अन्याय हम होने नहीं देंगे महामंत्री जी खोतवाल पत भूले राज्य में धन और सोने का आगमन आपके अधिकार खेतर में आता है तो इसके लिए उत्तरदाई भी आप ही हैं जी गुरुवर महराज पूरू की घटनाओं से सबक लेकर मैंने इस बार बहुत ही सक्त और सुरक्षिन ब्योस्ता की थी महराज और अपने राज के सबसे योग खजांची को अपने अनभवी सिपाईयों के साथ न्यूट किया था महराज इसके बाद भी पता नहीं कैसे ये लूट कब और कहां कैसे हो गई महराज कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है महराज यदि हम यही सोच के चलेंगे कि ऐसा कोई भूतिया आत्मा कर रहे है तो हम समस्या के हल तक कभी नहीं पहुच पाएंगे क्योंकि भूत और आत्मा केवल अंधिश्रद्दा में ही होती है जी महाराज और यदि हम ये मानेंगे कि कोई तो है जो हमारी उस भूतिया डाकू की कहानी का लाब उठाकर हम पर विश्गात कर रहा है तो ही इस समस्या की हल की ओर हमारा पहला कदम होगा महामंद्री जी महाराज हमने एक घोषना करने का निर्ने लिया है अवश्य महाराज और आदर्निय सब्त दिगजो ने जो साथ पड़ाव दिये थे उनमें से छे पड़ाव संपन्न हो चुके हैं विदिवत संपन्न हो चुके हैं केवल एक शेष है और सात्वे पड़ाव की चुनौते इस समय हमारे हाथ में हम विजनगर राजे के समराज किष्ण देव राए हमारे सब्त दिगजुकी पूर्ण मान मर्यादा उस्तमान को ध्यान में रखते हुए विनम्रता पूर्वा के खहना चाहते हैं कि ये साथवे बढ़ाव की चुनौती हम पंडित रामकृष्ण और वीर्वल महादे को ना देंगे और साथवी चुनौती हम देंगे इसकार्थ ये नहीं है कि हम सब्त दिगजु द्वारा दी गई चुनौती की अफेला कर रहे हैं अभी तू समय की विशमता को देख कर हम ये निर्णे ले रहे हैं साथवा कार्या पंडित रामकृष्ण और बिर्वल महादे आप के लिए ये है कि वो टाकू जो विजयनेगर राजिया और उसकी प्रजा का ठन लूट रहा है उसे पकड़ कर हमारे समक्ष प्रस्तुत किया जाए इससे राजिय को दो लाप होंगे एक तो वो लुटेरा पकड़ा जाएगा और दूसरा विजयनेगर राजिय को उसका अस्त दिगज मिल जाएगा वीर्बल मौदाई पंडित रामक्रिष्णा आप मैंसे जो भी ये कार ये संपन करेगा भई होगा विजयनेगर राजिय का अस्त दिगज इस कारे के लिए हम कोई समय सीमा निर्दारित नहीं कर रहे है परन्तु विजयनेगर राजिय के हिद के लिए हम सभी के हिद के लिए इस कारे को शीगर रती शीगर संपन किया जाए महाराज कृष्ण देवराई की महाराज कृष्ण देवराई की महाराज कृष्ण देवराई की महाराज कृष्ण देवराई की